नमस्कार किशान बाईयों मैं फिर से प्रस्तित हुआ हूँ आपके सामने एक गंभीष पर बात करेंगे और विसे है हमारा तमाखु अभी मैं तमाखु की फसल में खड़ा हुआ हूँ और अभी तमाखु की फसल मुक्यता काफी किशानों के खेतों में हैं और इसमें जो रो खाना पॉदें में बिंठा लगना और विदिका साइज ना बदना तो इस तरह कि काफी बहुत सारे रोग होते हैं जो तमाखु में पाए जाते हैं जिसके लेकर हम किसान भाई कई परकार का उफचार करते हैं खाद डालते हैं कई परकार की दभाईयों का इस प्रेश और भी हमारी फसल में कहीं न गई पूरता हमें समाधान नहीं मिल पाता है तो उस बिसे पर हम बात करना शुरू करेंगे कि उसके लिए हमें क्या करना है अब जिस खेत में हम खड़े हुए हैं अभी आप इसकी तमाखु का पत्ता पास से मैं दिखा सकता हूं आप आप देख सकत किसी भी पौदे को आप देख सकते हैं तमाखु में और किसी भी परकार का रोग नहीं है जब यह तमाखु आज से गर हम 15 दिन पहले जाएंगे तो इस तमाखु की खेत में इस तमाखु की बहुत बुरी हालत थी और हमने जिंचीजियों का प्रियोग किया उसके बाद हमा हमारी तमाखु में इस प्रकार का रोग लग रहा है तो बिसिकली हम दो चीजों पर बात करेंगे कि हमें क्या करना और किस प्रोड़क्ट को यूज करना है जिससे हमारा यह रोग दूर हो जाए तो अभी मेरे पास प्रोड़क्ट हैं उनके बारे में बात करना सुरू करें है हमारे पहुदे में जो चटका पनाता है तमाखू में उसको यह दूर करेगा और इसकी कितनी डोजिज रखनी है वो मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ सबसे पहले हमें क्या करना है एक अगर इस प्रकार का रोग किसी भी किसान भाई के खेट में हो तो हमको इतना याद रखना है हमें इन सब के साथ खाद जादा नहीं लगाने है हमको 25 से 30 किलो खाद लेनी है यानि की यूरिया लेनी है एक एकड के लिए साथ में 5 किलो मैंगन बनाने के बाद इसको आप अच्छी तरहीके से धुल देजिए पानी में उसके बाद आप 10-15 दिन बाद पाएंगे कि आपकी फैसल में जो रोग लग रहे हैं जो पत्ता चटकना पत्ते का पीड़ा पड़ना पौदे की ग्रोथ रोप जाना पौदे में बिंठा लगना आ प्रियोग ज़्योग नहीं करें इसके साथ आपको 25-30 किलो यविया लेनी है और आपको यह किसी भी कंपनी का आप लेनी है खराव यह हमारे पास अवन्य कंपनी का बोरोन है यह 20 परसेंट में बोरॉन होता है और यह हमारा मैंगनीशियम है इसको आप पाणी में खेत में फिल देखें जो रोग लग रहा है तमाखों पौदा भी श्वास्त हो जाएगा और आपकी तमाखों की फसल भी बहुत अच्छी हो जाएगी हमारा एक ही मुख्य उद्देश है यहां पर कि हमारे किसान भाईयों की हम सब की फसल को अच्छा कर तो आप इस चीज को आप देखेंगे मैं आप सामने देखता आता हूं आपको कि आप देखें यह आप देखने हैं त्माखु के पौड़ें अभी इस तमाखु में कितना जादा रोग लगा हुआँ था यह में अधल रहां तक क्या किया जाए फिर मैंने जब इसका प्रत्तों से और मैंने इसका यूज किया तो मुझे बहुत अच्छा रेजल्ट मिला है तो आप भी इसका प्रियोग करिए और बने रहे हमारी यूटूब चैनल के साथ अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए और अगर कुछ भी कुछ ना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं धन्यवाद